Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में और मैं बात करने वाला हूं स्टॉक और फ्लो के डिफरेंस के बारे में। अगर आप ECONOMICS के स्टूडेंट हैं, अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप यूपीएससी की, यूपीपीसीएस, बिहार पीसीएस की, सीडीएस, सीएपीएफ, एनडीए की, यानी किसी भी स्टेट एग्जामिनेशन की हो, चाहे पीजीटी की हो, UGC-NET की हो, हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें हम, तो यहां पर एक टॉपिक है ECONOMICS में स्टॉक एंड फ्लो। इनके डिफरेंस को लेकर बहुत बार सवाल पूछा जाता है। क्या कुछ सवाल होंगे वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको समझाऊं स्टॉक और फ्लो में डिफरेंस क्या होता है। चलिए पहले बात समझिएगा स्टॉक के बारे में। स्टॉक ये एक आर्थिक चर है, यानी कि एक इकोनॉमिक वेरिएबल है जिसे एक समय पर मापा जा सकता है, यानी एक निश्चित समय की बात करते हैं। निश्चित समय का मतलब ये होता है पर्टिकुलर एक टाइम पर हम बात कर रहे हैं, या पीरियड की बात नहीं कर रहे। याद रखिएगा पीरियड का मतलब होता है एक निश्चित समय के साथ हम बात जब ये करते हो, लाइक एग्जांपल जैसे आज मान लीजिए कि एग्जांपल के लिए आज एक जनवरी है अगर, तो आज एक जनवरी को मेरा बैंक बैलेंस कितना है, ये स्टॉक हुआ। एक जनवरी 2023 से लेकर 31 दिसंबर 2023 तक मैंने एक साल के पीरियड में कितना कमाया, मैंने इनकम कितनी रही इस एक साल में, ये फ्लो कहलाएगा। मैंने एक साल के पीरियड में कितना खर्चा किया, ये फ्लो कहलाएगा। आज एक जनवरी अगर, और मैं कहूं आज मेरे पास टोटल वेल्थ, मेरी टोटल संपत्ति 50 लाख की या 50 करोड़ की हो, तो वो क्या कहलाएगा, स्टॉक हो जाएगा। यानी आज की बात करना, एक पर्टिकुलर टाइम की बात करना, ये स्टॉक कहलाता है। याद रखना इसका समय आयाम नहीं होता और ये प्रकृति में स्थिर होता है, ये फिक्स होता है। यानी आज की अगर हम बात कर रहे हैं ये बिल्कुल फिक्स हो जाएगा आज के लिए, यानी यहां पर ये चेंज नहीं होगा, स्टैटिक नेचर का होगा। जैसे मनी की सप्लाई पर अगर हम बात करें कि भाई मनी सप्लाई आज कितनी है, तो जनरली मनी सप्लाई टाइम पे बताई जाएगी, जैसे कि 31 मार्च को हमारे देश की मनी सप्लाई कितनी थी, फॉर एग्जांपल हमारे पास वेल्थ कितनी है, ये स्टॉक में आता है। हमारी कैपिटल कितनी है, पूंजी कितनी है हमारे पास, स्टॉक में है। हमारा बैंक डिपॉजिट, बैंक बैलेंस कितना है, ये स्टॉक में है। पॉपुलेशन कितनी है, जनसंख्या कितनी है, ये स्टॉक में आएगा। हमारे ऊपर डेट यानी हमारा कर्ज कितना है, ये स्टॉक में होगा। फूड अवेलेबिलिटी यानी हमारे पास कितना फूड अवेलेबल है, तो ये स्टॉक में होगा। लेकिन अगर इन्हीं सवालों में मैं ये कह दूं चेंज इन पॉपुलेशन, तब आप क्या कहोगे, सर आज हमारी पॉपुलेशन इतनी है, लेकिन अगर मैं कहूं पिछले 10 साल में पॉपुलेशन कितनी बदली, पिछले 5 साल में पॉपुलेशन चेंज कितनी हुई, तो चेंज इन पॉपुलेशन होगा सर एक समय से लेकर दूसरे समय तक बताना, तब वो फ्लो बन जाएगा। अगर मैं कहूं मैंने पिछले एक साल में बैंक में इतना जमा किया, देन वो फ्लो हो जाएगा। अगर मैं कहूं पिछले एक साल में मेरी संपत्ति इतनी बढ़ गई, तब वो फ्लो हो जाएगा। फ्लो में यानी कि आपको दो टाइम पीरियड के बीच की कहानी बतानी होती है। इसी तरह समझेंगे फ्लो के बारे में। ये एक आर्थिक चर है जिसे एक समय अवधि में मापा जाता है, एक निश्चित समय की बात की जाती है, और ये प्रकृति में गतिशील होते हैं, डायनेमिक होते हैं, चेंज होने वाली चीजें हैं। जैसे कि नेशनल इनकम जब हम बताते हैं जनरली, तो किसी भी वर्ष के एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक हमने एक साल के टाइम पीरियड में राष्ट्रीय आय बताई जाती है। जीडीपी हो वो भी हम ये कहते हैं पिछले एक साल का औसत उत्पादन जो रहा देश का जीडीपी हो गई। चेंज इन इन्वेंट्री, अब चेंज हो रहा हो किसी भी इन्वेंट्री किसी स्टॉक के अंदर, तो चेंज हो जाना जनरली तौर पर फ्लो हो जाता है। चेंज इन कैपिटल, मैंने कहा था कैपिटल हो सिर्फ और चेंज इन कैपिटल हो तो डिफरेंस आएगा। प्रोडक्शन कितना हुआ है पिछले टाइम पीरियड में हम जनरली ऐसे निकालते हैं। हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट कितना रहा है ओवरऑल एक टाइम पीरियड में, डिमांड सप्लाई कितनी रही एक टाइम पीरियड के अंदर, इन्वेस्टमेंट कितना हुआ है हमारे पास, सेविंग्स कितनी हुई हैं, हमारा खर्च कितना हुआ, हमारा घाटा कितना रहा, हमारा एक्सपेंडिचर कितना हुआ, हमारी इनकम कितनी हुई, हमारा इंटरेस्ट कितना बना है, हमारा डेप्रिसिएशन कितना हुआ, हमारी ग्रोथ रेट कितनी रही। ये वो जनरली चीजें होती हैं जो आपको एक वर्ष में एक महीने में यानी कि दो टाइम पीरियड के बीच में बताई जाती है। अब एग्जांपल के साथ कुछ क्वेश्चनों को देखिएगा, एग्जाम में कैसे पूछेगा। निम्नलिखित में कौन सा स्टॉक है, कौन सा स्टॉक चर है, यानी कि यहां पर कौन सा वेरिएबल स्टॉक कहलाएगा। एक्सपेंडिचर मैंने कहा फ्लो में आता है, इनकम फ्लो में आती है, सैलरी एक टाइम की होती है कि इस भाई हम एक महीने की सैलरी मतलब इस तारीख से लेकर इस तारीख तक की सैलरी, लेकिन जो वेल्थ होती है सर वो एक निश्चित समय पर होती है कि हमारी टोटल वेल्थ एक जनवरी को एक अप्रैल को आज की तारीख में इतनी है। निम्नलिखित में किस चर को आर्थिक विश्लेषण में प्रवाह चर नहीं माना जाता है? अब यहां प्रवाह नहीं है मतलब स्टॉक है, सीधा सवाल यह है, प्रवाह यानी फ्लो वेरिएबल नहीं है, स्टॉक है। डिमांड सप्लाई मैंने कहा फ्लो वेरिएबल में आता है। हमारी सेविंग, हमारा इंटरेस्ट, हमारी इनकम, हमारा इन्वेस्टमेंट, हमारी बचत, हमारे खर्चे, सब ये फ्लो में आते हैं। हमारा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट भी फ्लो में आता है। लेकिन जब मनी सप्लाई की बात की जाती है या पब्लिक डेट की बात की जाती है तो जनरली तौर पर डेट का मतलब आज हमारे ऊपर इतना कर्ज है, आज की तारीख में इतना कर्जदार है हम। हाँ, अगर ये कहा जाता है कि चेंज या इंक्रीज इन डेट हो जाता तो पिछले एक साल में हमारा उधार और कितना बढ़ गया, तब वो फ्लो जाता। जनरली डेट जो होता है या हमारी मनी सप्लाई ये स्टॉक हो जाती है। निम्नलिखित में कौन स्टॉक चर है, इनमें से स्टॉक कौन सा होगा ये बताना है।
जब आप स्टॉक के बारे में बात करोगे तो याद रखना भाई, जैसे मैंने कहा इन्वेस्टमेंट क्या है, तो इन्वेस्टमेंट फ्लो में आता है। मॉनेटरी एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर कोई भी ऑफ फ्लो में आता है। एक सौ रुपए का नोट है, एक फिक्स नोट है, वो स्टॉक में आता है, वो स्टॉक में आता है। एक फैमिली का कंजम्पशन यानी खर्चा है, ये फ्लो में आता है। एक सर्विस ऑफ ट्यूटर है, एक शिक्षिका पढ़ा रही है, फ्लो में आता है कि भाई इस तारीख से इस तारीख तक पढ़ाया उसने। सीमेंट का उत्पादन, उत्पादन मैंने कहा फ्लो में आता है। Machine of a sugar mill, एक मशीन, मशीन फिक्स होती है सर, मशीन चेंज नहीं होती है। अब सवाल पूछा गया है कि कौन सा एक स्टॉक चर होगा, तो तीन नंबर और सात नंबर तो स्टॉक चर होंगे, लेकिन तीन और सात के अलावा एक दो चार पांच छह, एक दो चार पांच छह अगर हो जाए ऑप्शन में तो वो फ्लो वेरिएबल हो जाएंगे सर, क्योंकि उत्पादन फ्लो होता है, सर्विसेज फ्लो में आती हैं, कंजम्पशन हो, एक्सपेंडिचर हो, इन्वेस्टमेंट फ्लो में आते हैं। निम्नलिखित में कौन सा अर्थव्यवस्था में एक प्रवाह चर है, फ्लो है, अब बताना है, स्टॉक नहीं है, फ्लो है। वेल्थ स्टॉक है, मनी सप्लाई स्टॉक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट आपका फ्लो है, डेट स्टॉक है आपके पास, आप जानते हो। इस तरीके के सवाल आएंगे एग्जाम में। एक आखिरी सवाल और देखिए मेरे साथ, इसमें क्या होगा, निम्नलिखित में कौन अर्थव्यवस्था के अंदर, याद रखना है भाई, कौन सा एक होगा जो अर्थव्यवस्था के अंदर स्टॉक चर नहीं है, स्टॉक नहीं है अब तो इनकम फ्लो है, एक्सपेंडिचर फ्लो है, ग्रोथ रेट फ्लो है, बैंक डिपॉजिट जो है वो आपका एक स्टॉक है। तो यहां पर सवाल ये पूछा गया है और बैंक में जमा है, यानी कि कौन सा एक is not a stock variable, stock नहीं है, तो इनकम, एक्सपेंडिचर और ग्रोथ। तो यहां पर मुझे लगता है is not a flow variable, यहां ये क्वेश्चन होना चाहिए कौन सा फ्लो वेरिएबल यानी इसमें कौन सा प्रवाह चर नहीं है, याद रखना कौन सा फ्लो नहीं है, इस क्वेश्चन को चेक करेंगे हम। और यहां बैंक डिपॉजिट जो होगा सर वो आपका फ्लो नहीं होगा, वो स्टॉक में होगा। तो इस तरीके के सवाल आते हैं और होपफुली आज के बाद कभी भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, जो एग्जाम्पल्स मैंने आपको यहाँ फाइल के अंदर दिए, अगर आपने सिर्फ उनको भी पढ़ लिया तो आपका सवाल गलत नहीं होगा। चलिए, ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं, उनको देखिएगा और अपने एग्जाम की तैयारी बेहतर बनाइएगा मेरे साथ और Careerwill के साथ। Thank you everyone, thank you so much.